जय हिंद दोस्तों, आप सभी का FD CLASSES में स्वागत है। आज हम 7 मई को जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे उन सभी क्वेश्चन को देखेंगे। यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी भी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट जरूर कर देना है। यदि आप हमारे वीडियो में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए आज का पहला प्रश्न देखिए। करंट अफेयर की सीरीज शुरू करने से पहले टुडे हिस्ट्री देखेंगे। टुडे हिस्ट्री में 6 मई को इतिहास में हुए महत्वपूर्ण घटनाएं को देखेंगे। छत्रपति राजाराम महाराज का राज्य अभिषेक 6 मई 1680 में हुआ था। महात्मा गांधी को 1944 में पुणे के आगा खां पैलेस से उनके अंतिम कारावास से बिना शर्त रिहा कर दिया गया। याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इतिहास में इससे कई बार क्वेश्चन बने हुए हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 1952 में भारत के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुना गया था। 6 मई 1967 में डॉक्टर जाकिर हुसैन राष्ट्रपति के रूप में चुने गए। सौरव गांगुली ने 1999-2000 का theatre international cricketer of the year award जीता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। आज का पहला प्रश्न है, फ्रांस के ब्रेस्टिल डे परेड में सम्मानित अतिथि के रूप में किसे आमंत्रित किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा पीएम मोदी जी को फ्रांस के ब्रेस्टिल डे परेड में सम्मानित अतिथि के रूप में आमंत्रित किया है। यह है इमैनुअल मैक्रोन फ्रांस के, याद रखेंगे, और यह हमारे प्रधानमंत्री जी। चलिए याद रखेंगे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 14 जुलाई 2023 को ब्रेस्टिल दिवस के दौरान आयोजित फ्रांस की पारंपरिक सैन्य परेड में सम्मानित अतिथि के रूप में फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन के निमंत्रण को स्वीकार किया है। परेड में फ्रांसीसी सेना के साथ भारतीय सशस्त्र बलों की टुकड़ी भी शामिल होगी। उनकी यात्रा फ्रांस और भारत के बीच रणनीतिक साझेदारी की 25वीं वर्षगांठ के अवसर पर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की यात्रा करने वाले पहले विदेश मंत्री कौन बने हैं? तो इनका सही आंसर होगा भारत की यात्रा करने वाले पाकिस्तान के पहले विदेश मंत्री हिना रब्बानी खार बने हैं। याद रखेंगे, अभी एससीओ के बैठक में बिलावल भुट्टो भारत आए हुए हैं। आप इमेज में देख सकते हैं, यह है बिलावल भुट्टो और यह है हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर। चलिए याद रखेंगे, पाकिस्तान के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी 4 अप्रैल 2023 को शंघाई सहयोग संगठन द्वारा आयोजित एक सम्मेलन में भाग लेने के लिए गोवा पहुंचे हैं।
यह लगभग 12 वर्षों में भारत का पहला दौरा करने वाले पाकिस्तान के पहले वरिष्ठ नेता हैं। आखिरी बार जब विदेशी यात्रा 2011 में हुई थी, जब पाकिस्तान की पूर्व विदेश मंत्री हिना रब्बानी खार ने भारत का दौरा किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। हाल ही में बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया ने प्रशासक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रशासक के रूप में कृष्णा भट्ट को नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रशासक कृष्णा भट्ट को नियुक्त किया गया है। चलिए ध्यान देंगे, दिल्ली उच्च न्यायालय ने कर्नाटक उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश पी कृष्ण भट्ट को निकाय में चुनाव कराने के लिए तत्काल प्रभाव से बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का प्रशासक नियुक्त किया है। प्रशासक तब तक कार्य करेगा जब तक कि नवनिर्वाचित कार्य बीएफआई का कार्यभार नहीं संभाल लेता। प्रशासक यह तय करेगा कि क्या वर्तमान रिटर्निंग अधिकारी को चुनाव कराना जारी रखना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। छिहत्तरवें कौन से फिल्म फेस्टिवल में मानंद पाल में डी ओर से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो इनका सही आंसर होगा माइकल डगलस को सम्मानित किया जाएगा। याद रखेंगे, आप इमेज में देख सकते हैं, ये है माइकल डगलस। चलिए ध्यान देंगे, दिग्गज हॉलीवुड स्टार माइकल डगलस को छिहत्तरवें कौन से फिल्म फेस्टिवल में मानंद पालमे डी ओर से सम्मानित किया जाएगा। समारोह के आयोजक ने एक बयान में कहा है कि डगलस उनके शानदार करियर के साथ साथ सिनेमा में उनके योगदान के लिए पहचाना जाएगा। उत्सव 16 मई 2023 को उद्घाटन समारोह के दौरान अभिनेता को श्रद्धांजलि दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। यू ट्वेंटी परामर्श कार्यक्रम सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ है? तो इनका सही आंसर होगा यू ट्वेंटी परामर्श कार्यक्रम उत्तराखंड में आयोजित किया गया है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए ध्यान देंगे, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान ऋषिकेश उत्तराखंड में भारत सरकार के युवा मामले और, और खेल मंत्रालय के तहत जी ट्वेंटी के तत्वावधान में आयोजित दो दिवसीय यू ट्वेंटी परामर्श कार्यक्रम सम्मेलन पाँच मई 2023 को संपन्न हुआ है। सम्मेलन का विषय हेल्थ अवेयरनेस एंड स्पोर्ट है। याद रखेंगे, सम्मेलन का विषय हेल्थ अवेयरनेस एंड स्पोर्ट है। प्रतिनिधियों ने सम्मेलन में युवाओं के स्वास्थ्य, फिटनेस और खेल पर चर्चा किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। भारत और किस देश के बीच दसवें लैंड पोर्ट का उद्घाटन किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा भारत और बांग्लादेश के बीच दसवें लैंड पोर्ट का उद्घाटन किया गया है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत और बांग्लादेश के बीच दसवें लैंड पोर्ट का उद्घाटन 4 मई 2023 को राज्य मंत्री नित्यानंद राय द्वारा मेघालय के दाउकी में किया गया था। लैंड पोर्ट से व्यापार को बढ़ावा मिलेगा और दोनों देशों के बीच आसान यात्रा की सुविधा मिलेगी। दाउकी लैंड पोर्ट यात्री और कार्गो टर्मिनल, भवन, गोदाम, सीवेज उपचार संयंत्र जैसी अन्य सुविधाएं प्रदान की जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दोहा डायमंड लीग का खिताब किसने जीता है? तो इनका सही आंसर होगा दोहा डायमंड लीग का खिताब नीरज चोपड़ा ने जीता है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोहा डायमंड का खिताब नीरज चोपड़ा ने जीत हासिल की है। चलिए ध्यान देंगे, Olympic champion javelin thrower Neeraj Chopra ने 5 मई 2023 को दोहा डायमंड लीग का खिताब जीता है। चेक गणराज्य के वर्डलेंज दूसरे स्थान पर रहे, जबकि ग्रेनेडा के पीटर्स तीसरे स्थान पर रहे। इस जीत के साथ नीरज चोपड़ा ने वर्ल्ड लीड भी हासिल कर ली है। उन्होंने अपना सर्वश्रेष्ठ अट्ठासी दशमलव सड़सठ मीटर का थ्रो फेंका था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ताशकंद एशिया कप में भारतीय तीरंदाजी पुरुष और महिला टीमों ने कुल कितने पदक जीत हासिल की है? तो इनका सही आंसर होगा ताशकंद एशिया कप में भारतीय तीरंदाजी पुरुष महिला टीम ने 12 पदक जीत हासिल किए हैं। याद रखेंगे, भारतीय तीरंदाजी पुरुष और महिला टीम ने 12 पदक जीते। ताशकंद में एशिया कप विश्व रैंकिंग टूर्नामेंट स्टेज सेकेंड में भारतीय तीरंदाजी पुरुष और महिला टीमें विजयी हुए। 5 स्वर्ण पदक, 5 रजत और 2 कांस्य पदक जीते हैं। याद रखेंगे, 5 स्वर्ण पदक, 5 रजत पदक और 2 कांस्य पदक जीत हासिल किए हैं। कंपाउंड महिला टीम स्पर्धा में परनीत कौर, रागनी मार्क और प्रगति ने कजाकिस्तान को 232 से 233 से हराकर स्वर्ण पदक जीता। कंपाउंड पुरुष टीम इवेंट में अमित कुशल दयाल और अभिषेक वर्मा की टीम ने हांगकांग को 233 से 226 से हराकर गोल्ड जीता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के विदेशी मुद्रा भंडार चार दशमलव तिरपन मिलियन डॉलर बढ़कर कितना हो गया है? तो इनका सही आंसर होगा पाँच सौ अट्ठासी दशमलव अठहत्तर बिलियन डॉलर हो गया है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का विदेशी मुद्रा भंडार चार दशमलव तिरपन मिलियन डॉलर बढ़कर पाँच सौ अट्ठासी दशमलव अड़सठ मिलियन डॉलर हो गया है। चलिए ध्यान देंगे, 28 अप्रैल 2023 तक भारत के विदेशी मुद्रा भंडार साप्ताहिक आधार पर चार दशमलव तिरपन मिलियन डॉलर बढ़कर पाँच सौ अट्ठासी दशमलव अठहत्तर मिलियन डॉलर हो गया है।
21 अप्रैल को समाप्त हुए पिछले सप्ताह के दौरान भंडारण दो दशमलव सोलह बिलियन डॉलर गिरकर पाँच सौ चौरासी दशमलव चौबीस बिलियन डॉलर हो गया था। भारतीय रिजर्व बैंक ने नवीनतम आंकड़ों के अनुसार भारत की विदेशी मुद्रा संपत्ति विदेशी मुद्रा भंडार का सबसे बड़ा घटक चार दशमलव निन्यानवे बिलियन डॉलर बढ़कर पाँच सौ उन्नीस दशमलव अड़तालीस बिलियन डॉलर हो गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। पिछले वीडियो में हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत कितने स्थान पर है, तो इनका सही आंसर होगा भारत इसमें एक सौ इकसठवें स्थान पर है। याद रखेंगे वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत एक सौ इकसठवें स्थान पर है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अब आपके लिए आज का प्रश्न है, सर्वाधिक अभिनव राज्य का दर्जा किसे दिया गया है? तो इनका सही आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।